हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपका आपना यूट्यूब चैनल साइंसी स्टेडिंग मैं हूं भी कह यादब और आज का जो टॉपिक है वो है डिफ्रेंसियेशन डिफ्रेंसियेशन यूजिंग ट्रिगोनमेट्रिकल ट्रांसफोर्मेशन या सब्स्टिचूशन य इस एकसरसाइज में कहीं भी दिक्कत नहीं होगा अब पूरा कैल्कुलस में यह चैप्टर बहुत ही इंपोर्टेंट है चाहे वो टिफ्रेंसियेशन हो या इंटिग्रेशन हो यहां पर जो सब्स्टिचूट करेंगे वो ट्रिगोनमेट्रिक के फॉर्म में होता है हमें सब्स्टिचूट करते हैं जिसके कारान से क्या रूट खतम होता है या कोई टर्म बहुत बढ़ा है वो सॉल्व होके बहुत चोटा सा टर्म आ जाएगा और उसके बाद उसको डिफ्रेंसियेट करना या इंटिग्रेट करना बहुत ही असान होगा तो इंटिग्रेशन में कि भी सब्सेटिचूसं इसके बाद जो हम पढ़ाएं हैं उसके बाद इब सब्सक्रेशन और यहां भी सब्सक्रेशन में चलेगा तो दो ऊना अब सबसीचूसं सेम हैं तो यहां पर अच्छे से आप लोग सबस्टिचिवल में क्या करते हैं आप्सवाच ईसा हो Somos f of x equals to under root a square minus xc square root में फंसन दिया हुआ है सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग root को खतम करने का कोशिज करेंगे तो root को खतम करने के लिए क्या करना होगा push put करना होगा, substitute करना होगा क्या put करेंगे? x के जगा पे put करना है यहाँ पे a square है तो a put करेंगे a sin theta या आप चाहें तो a cos theta भी put कर सकते है अब लगे की सर a sin theta put करेंगे तो क्या यह root खतम हो जाएगा? हाँ खतम हो जाएगा देखें दिखाते हैं आपको root के अंदर में क्या put किया है? a square minus x के जगा पे put किया है a sin theta तो x के जगा पे a sin theta अगर put करते हैं तो a sin theta का whole square हो जाएगा a sin theta का whole square तो जो आएगा वो होगा a square minus a square sin square theta root के अंदर में a square common लेजिए तो हो जाएगा 1 minus sin square theta अब a square 1 minus sin square theta क्या होगा? cos square theta होगा अब यह root से बाहर निकलेगा तो हो जाएगा a cos theta root खत्म हो गया अब x के जगा पे a cos theta अगर put करते हैं a cos theta अगर put करेंगे तो यहाँ पे बाहर निकलेगा a sin theta लेकिन इसके जगा पे a tan theta a cot theta, a sec theta, a cos theta नहीं put किजिए नहीं तो root जो था वो root तो रही जाएगा और भी complicated term हो जाएगा ठीक है? अगर ऐसा हो if f of x equals to under root x square minus a square तो एक फर्मुला हमनों को पता है say square theta minus 1 क्या होता है? 10 square theta होता है यानि x square minus 1 अगर होता है, a का value 1 होता है a square हो जाता है, 1 square यानि कि यह formula लगना है यानि x के जगा पे जो put करना है हमनों को वो क्या put करना है? a sec theta या a cos theta a sec theta put करेंगे या फिर a cos theta put करेंगे a cos theta put करेंगे अब अगर a sec theta याँ पे put करके दिखाएं आपको तो क्या हो जाएगा? under root x के जगा पे put करें a sec theta तो हो जाएगा a sec theta का whole square यानि a square sec square theta minus a square अब common क्या आएगा? a square common आएगा हो जाएगा sec square theta minus 1 a square root से बाहर निकलेगा तो a हो जाएगा और sec square theta minus 1 होता है 10 square theta 10 square theta root से बाहर निकलेगा 10 theta root खतम हो गया बस सबसे first में हम लों को क्या करना है? root को खतम करने का कोशिज करेंगे मतलब x के जगब पे क्या substitute करें क्या put करें ताकि ये root खतम हो जाए तो x के जगब पे या तो a sec theta put करेंगे या फिर a sec theta put करेंगे ठीक है? उसके बाद put करने के लिए भी सिखाएंगे पहले तो देख लेते हैं 4 substitution में है 4 को पहले लिख लेते हैं यदि ऐसा दिया हुआ हो f of x equals to under root a square plus x square और x square plus a square दोनों सेम चीज है तो इस case में x के जगब पे क्या फूट करें? x के जगब पे देखें प्लस के case में क्या होता था? प्लस के case में होता था 1 plus 10 square theta या दोगा trigonometry का formula है 1 plus 10 square theta क्या होता था? c square theta यानि कि x के जगब पे पूट करना है हम लोंको a 10 theta और a quad theta और 1 plus 40 square theta होगा तो कौसे की square theta हो जाएगा अब इसको भी root खतम करके दिखाते हैं अंडर root x square x के जगा पर a 10 theta बुटकी है तो a 10 theta का whole square तो हो जाएगा a 10 theta का whole square यानि a square 10 square theta plus a square यहाँ पर a square common आ जाएगा तो हो जाएगा 10 square theta plus 1 a square root से बाहर निकलेगा a हो जाएगा अब 1 plus 10 square theta 6 square theta root से बाहर निकलेगा तो हो जाएगा 6 theta ठीक है एक last substitution है इसको देखते हैं यदि function इस form में हो f of x equals to under root a minus x या ऐसा हो under root a plus x दोनों में से कोई भी एक हो सकता है इस case में क्या करेंगे इस case में एक formula हम लोग याद किये हैं trigonometry में वो है 1 plus cos theta का formula 1 plus cos theta का formula होता है 2 cos square theta by 2 11 class में 1 minus cos theta एक formula होता था 2 sin square theta by 2 ठीक है यानि plus हो यहाँ पे 1 plus x हो या 1 minus x हो plus के case में या minus के case में दोनों जगे cos ही होता है इसलिए a minus x हो या a plus x हो रूट के अंदर में दोनों case में put करेंगे हम लोग x के जगा पे a cos theta ठीक है a sin theta put नहीं कर सकते हैं आप चुकि 1 plus cos का ही formula होता है 1 minus cos का ही formula होता है इसलिए यहां पे minus हो या plus हो x के जगा पे क्या put करना है a cos theta ही put करना है अब यदि a का value अगर 1 हम लोग ले रहे थे तो अगर 1 के जगा पे 2 हो 3 हो 4 हो तो कैसे put करना है सबसे पहले आपको एक चीज़ दियान में रखना है कि ये 4 ये 4 most important substitution है जो differentiation के साथ-साथ integration में भी हम लोग use करेंगे ठीक है तो इस case में अब जैसे यहां पे आजा है ऐसा देखी इसका कुछ example देखे कि कैसे put करना है हम लोगों को जैसे आज है under root 2 square minus xc square समझी a square minus xc square a square minus xc square a constant है constant का value कुछ भी हो सकता constant का value यहां पे 2 है इस case में आपको x के जगा पे क्या put करना था put करना था a sin theta और a cos theta दोनों में से कुछ भी put कीजिए answer same आएगा और दोनों सही है तो x के जगा पे a a है आपका 2 तो लिखेंगे 2 sin theta put करेंगे या 2 cos theta भी put कर सकते हैं दोनों में से कोई एक ही put करना है ठीक है अब अगर ऐसा हो 9 minus xc square तो सबसे पहले तो इसको आप ये समझे 9 क्या लिखा हुआ है 3 का square minus x का square और x के जगा पे put करना था इसके जगा पे substitute करना x के जगा पे x के जगा पे क्या substitute करें a square minus xc square a square minus xc square x के जगा पे put करना है a sin theta ए आपका 3 है तो हो जाएगा 3 sin theta या 3 cos theta पूट कर सकते हैं लेकिन जो सबसे अधिक यूज होने वाला है वो है 1 minus x square means a के जगा पे 1 रहेगा जादा तर इस case में आप क्या पूट किजिए x के जगा पे 1 को आप लिख सकते हैं 1 का square 1 का square वो नहीं होता है तो x के जगा पे क्या पूट करेंगे a तो आपका 1 है तो 1 into sin theta तो 1 into sin theta ना लिख करके डारेट मुलेंगे x के जगा पे क्या पूट करेंगे sin theta या x के जगा पे cos theta पूट करेंगे ये तो हो गया first अब second में इसका example देखिए under root x square minus 4 लिखा हुए तो इसी चीज़ को आप ऐसे समझे x square minus 2 का square लिखा हुआ है ठीक है अब यहाँ पे put करेंगे x के जगा पे x square minus a square x square minus a square ठीक है x के जगा पे क्या पूट करें a sec theta a sec theta a आपका 2 है sec theta sec theta put कर दी या a cos theta means 2 cos theta put कर सकते हैं अगर ऐसा हो x square minus 1 यानि a के जगा पे 1 है 1 का square 1 होता है तो इस case में x के जगा पे क्या पूट करना है a sec theta और a cos theta a का value 1 है तो 1 into sec theta डारेक्ट लिख सकते हैं आप sec theta यानि x के जगा पे क्या पूट करना है sec theta और cos theta कुछ भी पूट किजिए दोनों में से अब third में देखते हैं third में अगर ऐसा आजाए under root x square plus 25 तो इसको क्या समझेंगे सबसे पहले x square plus 5 का square लिखा हुआ इसका मतलब है x square plus a square a के जगा पे यहां पे कितना है 5 इस केस में x के जगा पे पूट करते है a 10 theta और a quad theta यानि x के जगा पे यहां पे क्या पूट करना है x के जगा पे पूट करना है a 10 theta a है आपका 5 तो 5 10 theta अगर ऐसा होगा 1 plus x square कोई दिकत नहीं plus है x पहले भी हो सकता है और बाद में भी हो सकता है अब a square plus x square अगर है तो a के जगा पे 1 है 1 का square 1 होता है यानि x के जगा पे यहां पे क्या पूट करना है x के जगा पे पूट करना है a 10 theta a का value 1 है तो 1 into 10 theta that is 10 theta उसके पाद जैसी 10 theta put कीजिएगा solve कीजिएगा तो root खतम हो जाएगा अब यह last दिखते हैं यह इसका example यहीं पे दिखाते है अगर फंसन ऐसा हो under root 2 minus x root under a minus x a के जगा पे 2 है 2 constant है a का value 2 है तो यहां पे put क्या करना था put करना था x के जगा पे a cos theta a का value कितना है 2 है तो 2 cos theta 2 cos theta put की जैसी 2 cos theta put कीजिएगा solve कीजिएगा तो यह simplify होके root खतम हो जाएगा ठीक है अब अगर ऐसा हो जाए root under 1 minus x तब इस case में क्या put करेंगे x के जगा पे x के जगा पे direct put कर देंगे cos theta book में किसी book में लिखा हुआ है x के जगा पे put करना था a cos 2 theta book में लिखा हुआ 2 theta लेकिन अगर आप x के जगा पे a cos theta put करते हैं तो जादा easy होता है theta अगर 2 theta put कीजिएगा फिर वहाँ से आपको theta निकालना पड़ेगा उसे बेटर है कि आप a cos theta put कीजिए अब इससे related question देखते हैं कैसे बनाते हैं हम लोग exercise 10c तक complete हो गया होगा rs agarwal में और rd सर्मा में 11.2 complete हो गया होगा 11.4 भी complete हो गया होगा तो आज हम लोग क्या करेंगे rs agarwal में exercise 10d अच्छे से पढ़ेंगे यह बहुत चेप्टर आप 10d में दिया हुआ है rd सर्मा में 11.3 में दिया है और ncrt जो बना रहे हैं वो 5.3 से बनाईए कोई भी book यूज किजिए topic यह देखिए और question बनाईए सारा question आपसे बन जाएगा अब इसमें question बनेगा कैसा कैसा substitute करते हैं देखिए अगर question हो y equals to sine inverse 2x by 1 plus x square यह question है और यहाँ पे लिखा हुआ रहेगा find dy by dx differentiate करना आपको तो अगर इसको differentiate करें आपनों को भी याद होगा sine inverse का differentiation क्या होता है sine inverse का differentiation होता है 1 by under root 1 minus x square 1 by under root 1 minus x square फिर सी इसका differentiation करेंगे u by v कितना बढ़ा हो जाए बहुत बढ़ा function कभी-कभी तो solve करना मुस्किल हो जाता है यह तो बहुत छोटा question है अगर inverse में बहुत बढ़ा question हो उसको solve करना बहुत मुस्किल है यानि सबसे पहले हम लोगो क्या करना होगा y को solve करना होगा यह जो function दिया हुआ है इसी को solve करके simplify करके एक अच्छे formula उसके बाद उसको differentiate करेंगे तो आसान होगा तो इसमें क्या put करेंगे एक formula आपको पता हो जितना भी formula हम use करेंगे इसमें trigonometry हो या inverse trigonometry हो दोनों का formula हम एक साथ लिखते जाएंगे जिसको पता है बहुत अच्छा है अगर कहीं किसी को दिक्कत ना हो इसलिए हम formula साथ साथ में लिखेंगे एक formula आप लोग पढ़े थे sine 2x का यह sine 2 theta लिख देते हम तो जाएगा 2 10 theta by 1 plus 10 square theta अगर x रहता तो यहां दोनों जगा x लिखते हम तो यह formula 11 class का था sine 2 theta अगर 2 10 theta by 1 plus 10 square theta यानि कि यहां पर गौर किजिए 2 10 theta x के जगा पर क्या है 10 theta दिख रहा है by 1 plus 1 plus x square 10 square theta means x के जगा पर 10 theta अगर put कर दें तो यह पूरा simplify होके फिर से वापस अच्छे form में आ जाएगा जिसको differentiate करना असान हो जाएगा तो यहां पर हम लोग को put क्या करना है put करना है x के जगा पर 10 theta ठीक है class बिल्कुल एक तरह से चली रहा है हम लोगा कई भी बंद नहीं है आप YouTube के माध्यम सही पर लिजिए सारा question बनाते जाएगे निसूल का है पूरा ठीक है तो कोशिस किजिए कि कोई भी book लिजिए और question को अच्छे से बनाते रही है अगर doubt हो तो doubt पुछिए ठीक है x के जगा पर क्या put करते हैं यहां से थीटा का value निकालेंगे थीटा निकालेंगे तो हो जाएगा 10 inverse x y equals to sine inverse इसले क्लाच में inverse थोड़ा सब बताये थे कैसे कैसे निकालते थीटा का value 2x x क्या है x है आपका 10 theta 1 प्लस x square x के जगए पर 10 theta तो इसका square हो जाएगा आपका 10 square theta sine inverse इसका formula देखे क्या set हुआ 2 10 theta by 1 plus 10 square theta के बतले क्या लिए सकते है sine 2 theta तो यह हो जाएगा sine 2 theta ठीक है अब inverse trigonometric function में ऐसा formula हम लोग पढ़े है sine inverse sine x जो होता है वो आपका x होता है कोई भी trigonometric function में inverse में अगर ऐसा होगा cos inverse cos x है तो x होगा इसको detail में inverse में पढ़ना है बस अभी इतना जानिए कि x है तो x हो उतारना है कुछ restriction भी होता है वो देखेंगे हम लोगों आपे cos inverse cos x तो x हो जाएगा अगर लिखा हुआ रहेगा 10 inverse 10 x तो यहाँ पे x हो जाएगा तो यहाँ पे sin inverse sin cancel होगा बचेगा कितना 2 theta बस आपको cancel करके दिखाना नहीं है चुकि यह हमेशा cancel नहीं होता है यह x पे depend करता है यह x का value कहां से कहां तक है इसलिए यहाँ पे हम लोग cancel नहीं कर सकते बस direct sin inverse sin 2 theta को 2 theta लिख देना है अब y का value आया 2 theta theta क्या था? theta 10 inverse x था चुकि question में theta दिया हो नहीं है तो answer में भी theta नहीं होना चाहिए तो यहाँ पे theta क्या आया? 10 inverse x 10 inverse x अगर किसी को formula direct याद होगा inverse में कि इसका formula ही होता 2 10 inverse x तब भी आप इसी तरह से substitute करके पहले निकालिए उसके बाद differentiate किजिए चुकि question एक number का अगर होता तो आप direct बना सकते थे question 2 या 3 या 4 number का भी हो सकता है इसी लिए इस तरह से substitute करेंगे, put करेंगे उसके बाद solve करेंगे और उसको differentiate करेंगे यानि question ये दिया हुआ था अब इसको put करके solve करके यहाँ पर लेते आए अब इसको differentiate करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे एक line differentiating both sides with respect to x y का differentiation हो जाएगा dy by dx dy by dx to 10 inverse x यहाँ पर 2 constant है, constant है 2 बाहर निकल जाएगा और 10 inverse x का differentiation बता ही क्या होता है 1 by 1 plus x square इसको solve अगर करें तो 2 by 1 plus x square हो जाएगा अब अगर यह 2 same question 10 inverse में अगर दिया हुआ होता यह 3 same question अगर 10 inverse में अगर होता ऐसा इसको फिर solve करेंगे पता है इसको solve करेंगे पता है क्या हो जाएगा sin 2 theta हो जाएगा और यहाँ पर था 10 inverse यहां पर sin दता फिर उसको solve करने में थोड़ा दिक्कत होगा इसलिए अगर ऐसा question होगा generally यहां पर minus होगा plus भी होगा तो भी बनेगा ठीक है थोड़ा question अच्छा देखेंगे हम लोग बाद में अगर यहां पर minus करें तो फायदा क्या होगा फायदा यह है कि तुरंत हम लोग यह formula लगा पाएंगे 10 2 theta का 10 2 theta में याद होगा 2 10 theta by 1 minus 10 square theta होता है और जब sine inverse sine 2 theta का formula लगाते हैं तो यहां पर plus होता है ठीक है तो change करके भी दिखाएंगे कि अगर cost में होगा तो कैसे बनेगा वो question भी दिखाते हैं आपको तो यहां पर फिलाल क्या put करना है हम लोग को put करना x के जगा पे 10 theta क्यों put करना है चुकि formula 10 में ही set हो रहा है अब यहां से theta का value निकालेंगे theta का value निकालेंगे वो हो जाएगा 10 inverse x ठीक है तो हो जाएगा y equals to 10 inverse 2x x क्या है 10 theta है तो लिखेंगे 10 theta by 1 minus 10 square theta तो हो जाएगा 10 inverse और यह formula बता ही क्या होता है 10 2 theta होता है 10 2 theta होता है अब 10 inverse 10 खतम हो जाएगा तो बचेगा 2 theta 2 theta थिटा कितना है 10 inverse x है 10 inverse x है यह y आया अब यहां से differentiate करेंगे हम लोग वो तो y का differentiation हो जाएगा dy by dx dy by dx 2 10 inverse x 2 constant है constant को बार किजिए 10 inverse का differentiation 1 by 1 plus x square answer हो जाएगा 2 by 1 plus x square बता ही question तो अलग था हम लोग का question अलग था और answer दोनों का same आ रहा है अब इसी में हम यह बताना चाहरे है कि यहां पे sin inverse के जगा पे अगर cos inverse होगा ठीक है question number 3 इस question को आप लोग घर में अपने से बनाना है cos inverse 2x by 1 minus x square ना हो करके यह प्लस दे जिते हैं ठीक है cos inverse 2x by 1 plus x square यह प्लस वाला है न यह पता है solve हो के क्या होगा sin के form में आ जाएगा और यहां पे बाहर में क्या है cos inverse में अगर इसको हम थोड़ा सा hints कर दें आपको तो पता है ऐसे ही put करते हुए आएंगे इधर से put करते हुए आएंगे अब बाहर में यहां पे sin inverse दिख रहा है यहां पे cos inverse दिखेगा और यह solve करने के बात जब x के जगा पे आप 10 theta put किजिए गर solve किजिए गा तो आएगा कितना sin 2 theta आएगा sin 2 theta आएगा ठीक है बीच में आप लोगों को बना लेना है तो y का value जो आएगा cos inverse अब cos inverse sin तो खतम नहीं होगा खतम होता कब जब ऐसा होता cos inverse cos x होता तो इसका answer हम लोग x लिखते ठीक है तो इसका मतलब है कि इसको cos sin को cos बनाना है तो cos बनाने के लिए क्या करेंगे cos 90 minus theta करेंगे ठीक है तो y equals 2 हो जाएगा cos inverse cos अब खतम होगा अब बचेगा pi by 2 minus 2 theta तो y equals 2 pi by 2 minus 2 theta theta क्या था theta है 10 inverse x यही put किये हम यहाँ यही substitute यहाँ पर किये है theta कितना 10 inverse x तो हो जाएगा 10 inverse x अब इसको differentiate करते है यहाँ पर जाला जगर नहीं है हम direct differentiate कर जाते है dy by dx constant का differentiation 0 होगा minus 2 और 10 inverse का 1 by 1 plus x square हम direct कर दिये तो finally answer क्या लिखेंगे minus 2y लिखेंगे यही पर लिख लिख लिखेंगे minus 2y 1 plus x square answer अब और भी question देखते हैं साब कि अगर question ऐसा हो y equals to sin inverse 2x under root 1 minus x square ठीक है यह चाहे तो cos inverse में भी हो सकता है इस case में हम लोग क्या करेंगे क्या put करें तो जो formula use होने वाला उसको हम पर लिखते है sin 2 theta का formula use होगा sin 2 theta का formula क्या होता था 2 sin theta into cos theta ठीक है तो यहाँ पर put करना 2x x के जगा पर sin theta put करेंगे अब 1 minus x square तो यहाँ दिखने ही रहा है लेकिन अगर आप sin यहाँ put करते हैं root under 1 minus sin 2 theta तो जाएगा cos 2 theta root से बाहर निकलेगा cos theta हो जाएगा याँ यह सही है याँ आपको जो put करना है x के जगा पर वो put करना है sin theta कोई यह सोचे कि sir cos अगर put करें तो क्या दिक्कत है अगर यहाँ cos put करेंगे तो यह automatic sign हो जाएगा अगर यहाँ cos put करेंगे यह sign हो जाएगा वो भी put करके दिखाएगे देखते आँ साही आता है या कुछ और आता है अब यहाँ से theta का value निकालेंगे theta का value हो जाएगा sin inverse x होगा y equals to sin inverse 2x x के जगा पर कितना है sin theta under root 1-x square x के जगा पर कितना है sin theta है तो जाएगा sin square theta sin inverse 2sin theta 1-sin square theta cos square theta root से बाहर निकलेगा cos theta होगा यह direct बोली इसका formula होता है cos theta दोनों सही है sin inverse यह बताए 2sin theta into cos theta क्या होता है sin 2 theta होता है यह हो जाएगा sin 2 theta sin inverse sin खतम होगा तो 2 theta बचेगा y equals to 2 theta theta कितना है sin inverse x है यह हो जाएगा sin inverse x अब इसको differentiate करेंगे तो differentiate करेंगे y का differentiation dy by dx 2 sin inverse का 1 by under root 1- x square आपनों को formula याद हो चुका होगा साइद यह उम्मीद करते हैं आप लोग से अब जैसे speed कर सकते हैं या किसी को speed लगे तो slow कर सकते हैं अगर same question यही question ले y equals to sin inverse 2x under root 1- x square अब यहाँ पर put करेंगे x के जगा पर put करेंगे हम यह बोल रहे हैं कि अगर sin के जगा पर cos put करेंगे तो क्या दिक्कत होगा ठीक है तो x के जगा पर put कर रहे हम क्या cos theta थोड़ा संतर आएगा वो अंतर क्या आएगा तो देख लेते हम लोग theta यहाँ से निकालेंगे theta आजाएगा cos inverse x y equals to sin inverse 2x x क्या है cos theta है तो होजाएगा cos theta under root 1 minus x square x है cos theta तो होजाएगा cos square theta तो यहाँ से होजाएगा sin inverse cos theta 1 minus cos square theta sin square theta root से बार निकालेगा हो जाएगा sin theta अब sin inverse 2sin theta into cos theta क्या होगा sin 2 theta देख लिएजे sin 2 theta होता है तो लिखेंगे sin 2 theta ठीक है यहाँ से sin inverse sin खतम होगा 2 theta बचेगा यहाँ भी बचा था 2 theta यहाँ भी 2 theta बच रहा है अब इसके बाद कुछ अंतर होने वाला है यहाँ से theta क्या पूट किये था हम लो theta cos inverse x था यहाँ पर हो जाएगा cos inverse x अब इसको differentiate करेंगे तो y का differentiation हो जाएगा dy by dx 2 constant है बाहर रहने देजिए और cos inverse का differentiation minus 1 by root under 1 minus x square होगा finally answer क्या हो जाएगा minus 2 by under root 1 minus x square अब बताइए answer कौन सही है यहाँ पर plus है और यहाँ पर minus यही थोड़ा सा अंतर आया ठीक है तो इस case में अगर sin inverse लें sin inverse और यहाँ भी sin inverse यहाँ भी same question एक दम बिल्कुल same है x के जग़ा पर अगर sin put करें तो answer plus में आ रहा है x के जग़ा पर cos theta put करें तो answer कौन सही है दोनों सही है आप दोनों में से कुछ भी put कर सकते है generally या sin put किज़े या cos put किज़े answer same आता है हमेशा कुछ के case में जैसे इस case में क्या हुआ answer minus में अंतर आया एक दो question में ऐसा minus में अंतर में आ सकता है generally दोनों का answer same रहेगा हमेशा अगर यह question इस form में होता इसी को अगर इस form में होता माल लेते है cos inverse 2x under root 1 minus x square अब यहां पे क्या put कर सकते है यहां भी x के जगह पे या तो आप sin theta put कर सकते है और ऐसे solve किजिए या तो cos theta put किजिए और ऐसे solve किजिए अंतर जो होने वाला है suppose x के जगह पे हम sin theta put करते है और सेम इसी तरह से आगे बढ़ जाएंगे आप भी खुद बढ़ जाएगा आगे अपने से अभी वैसे भी कहीं जाना है नहीं ना इस्कूल जाना ना तो कॉलेज जाना ना तो कहीं coaching जाना है बहर में बेठे रहना है पढ़ते रहना है 2x x क्या था sin theta put हम नहीं करना चाह रहे थे put कर रहे है और ये solve करेंगे तो क्या हो जाएगा cos theta हो जाएगा तो हो जाएगा y equals 2 cos inverse और ये कितना हो जाएगा sin 2 theta बस ये इतना ही अंतर है यहाँ पर sin inverse sin cancel हो जाए रहा था अपने आप और 2 theta बचा यहाँ पर cos inverse था तो अभी कुछ देर पहले पिछला question में सायद बताए थे ये cos inverse sin को बदलना था cos में अब cos क्या हो जाएगा pi by 2 minus 2 theta है तो 2 theta होगा अगर theta होता तो theta लिखते हैं यहाँ अब यहाँ पर क्या हो जाएगा cos inverse cos cancel होगा बचेगा pi by 2 minus 2 theta तो y equals to pi by 2 minus 2 theta यहाँ से theta निकाल लेजी आप theta निकालेंगे तो कितना हो जाएगा sin inverse x बनाई दिए एक तरह से आपको तो 2 theta theta कितना है sin inverse x अब यहाँ पर differentiate करेंगे d y by dx कितना हो जाएगा pi by 2 का 0 minus 2 sin inverse का 1 by under root 1 minus x square और यह हो जाएगा minus 2 by under root 1 minus x square जब भी question दें पहले कोशिज किजिए pause करके खुद बनाईए अगर ना बने तो फिर से आगे देख लिजी अगर बन भी जाए तो भी मिला लिजी अब आगे बढ़ा के अगर यह question होगा तो इसमें put करेंगे हम लोग अगर निकालें तो थिटा का value हो जाएगा cos inverse x y equal to sin inverse under root 1 minus x x क्या है cos theta है तो हो जाएगा cos theta by 2 simplify किजिए इसको solve किजिए तो जाएगा root under 1 minus cos theta याद है 2 sin square theta by 2 2 sin square theta by trigonometric का पूरा formula याद कर लिजिए 2 to cancel होगा sin inverse sin square root से बाहर निकलेगा तो हो जाएगा sin theta by 2 सारा formula आप लोगो प्रोवाइट करेंगे देख रहें कैसे आप लोगो प्रोवाइट करेंगे या तो telegram के माद्यम से कराएगे या फिर अपना app बना लेंगे उसके माद्यम से आपको सारा नौर्स प्रोवाइट करेंगे या पर sin inverse sin खतम होगा तो हो जाएगा theta by 2 y equals 2 theta by 2 को क्या लिख सकते है 1 by 2 into theta theta by 2 कहीं लिखा हुआ है इसका मतला यह है 1 by 2 into theta तो हो जाएगा 1 by 2 into theta theta क्या है यहां से cos inverse x है अब यहां पर differentiate करना है ठीक है differentiating both sides लिख लिख लिजिए तो जाएगा dy by dx 1 by 2 cos inverse का minus 1 by under root 1 minus x square तो जाएगा minus 1 by 2 under root 1 minus x square अब कुछ question ऐसा हो जो बहुत ही आसान है कुछ put नहीं करना है बस inverse में है solve करना है direct ऐसा दिया हुआ रहेगा इसमें कुछ put ही नहीं करना है तो क्या करेंगे इस case में solve करेंगे सिर्फ sin inverse 1 minus cos x डारेक्ट लिखा हुआ है तो इसको solve करेंगे तो हो जाएगा 2 sin square x by 2 by 2 2, 2 cancel करेंगे तो हो जाएगा sin inverse sin square root से बाहर निकलेगा sin हो जाएगा तो जाएगा sin x by 2 sin inverse sin cancel होगा x by 2 बचेगा अब यहाँ से differentiate करेंगे इसको y का differentiation dy by dx और x by 2 का differentiation 1 by 2 इसमें कुछ put करने का जमिला यह नहीं था अब ऐसा अगर question दिखें sin inverse यहाँ 10 inverse कर लेते हैं 10 inverse sin x by 1 plus cos x मालेजी यह question है ठीक है यहाँ में कुछ put करना नहीं है डिरेक्ट बन जाएगा यह solve कर लेने से 10 inverse sin x का half angle formula sin x का half angle formula क्या होता था बूलिए 2 sin x by 2 into cos x by 2 अब 1 plus cos x का आप अंगल formula यहाँ भी लगएगा तो हो जाएगा 2 cos square x by 2 2 से 2 cancel किये cos से cos cancel किये 10 inverse sin by cos क्या हो जाएगा 10 तो हो जाएगा 10 x by 2 10 inverse 10 cancel हो जाएगा इसलिए यहाँ आप हम 10 inverse पहले ही कर ली 10 inverse 10 cancel होगा खतम होगा बचेगा क्या x by 2 अब इसको differentiate करेंगे differentiating बोथ साइट बार बार लिख लिजी आप लूख ठीक है d y by dx x by 2 का differentiation डारेक्ट लिखें 1 by 2 अब यह question ऐसा अगर हो y equals 2 10 inverse cos x minus sin x by cos x plus sin x अगर ऐसा question हो यहाँ भी कुछ put करने का जरूत नहीं है यह same question आपको trigonometric में मिला होगा 11 में ठीक है तो जब भी ऐसा cos sin cos sin के form में हो हो सकते हैं यहाँ पर minus हो यहाँ plus हो यहाँ पर minus हो इस case में क्या करते हैं हम लोग cos से numerator और denominator दोनों में divide करते हैं तो यहाँ पर divide कर सकते हैं और इस बात को लिख सकते हैं इस question को हम पूरा detail में बताते हैं ताकि आपको दिक्कत कम हो cos x minus sin x by cos x cos x plus sin x by cos x cos से divide किये numerator और denominator में 10 inverse अभी तक क्या कर रहे हैं हम इसको simplify कर रहे हैं, solve कर रहे हैं cos by cos, कैसे हो रहा है, cos by cos ऐसे, जैसे लिखा हो रहता है a minus by 2, इसको लिख सकते हैं नहीं a by 2 minus by 2, से हम वही काम कर रहे हैं cos by cos, 1 होगा, minus sin by cos 10 होगा, तो लिखेंगे 10 x by cos by cos, 1 होगा और sin by cos, 10 होगा, यहाँ पर हो जाएगा 10 x अब यहाँ पर अपने 1 से 1 से multiply कर लेंगे, तो हो जाएगा 10 inverse 1 से multiply क्यों किये, चुकि एक फाउला आप लोग 11 में यह पढ़े हैं, a plus b का फाउला 10 a plus b का फाउला, क्या होता है 10 a plus 10 b by 1 minus 10 a into 10 b तो यहाँ भी 10 होना चाहिए, यहाँ भी 10 होना इसका मतलब 1 को 10 के फॉर्म में क्या लिख सकते हैं? 1 को 10 के फॉर्म में लिख सकते हैं? 10 pi by 4, 1045 degree 1 होता है minus 10x by 1 plus फिर से 1 के बदले क्या लिख सकते हैं? 10 pi by 4, 10 pi by 4 into 10x यहाँ पे भी क्यों लिखे? 10 pi by 4 और यहाँ पे क्यों नहीं लिखे? चुकि यहाँ पे 10 a और 10 b, यह दोनों का प्रोड़क्ट यहाँ पे होना चाहिए इसलिए यहाँ पे 1 था यह फ्रमुला यहाँ पे उपर माइनस है तो यहाँ पे क्या लग जाएगा? अगर 10 यहाँ पे माइनस होगा तो यहाँ माइनस होजाएगा और यहाँ पे प्लस होजाएगा याद रखिए कि अगर उपर प्लस है तो नीचे माइनस होगा, उपर माइनस है तो नीचे प्लस होगा, तो यहाँ पर कौन फर्मुला लग रहा है, माइनस वाला, तो हो जाएगा 10 inverse 10a-10b, देखिए 10a-10b by 1 plus 10a into 10b, ठीक है, नीचे फर्मुला लग रहा है, तो हो जाएगा 10 10a-b, a के जगह पर क्या लिखें, 5-4-b, b के जगह पर क्या लिखेंगे, x, तो 10a-b, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग को क्या लिखना है, 10a-b, a है आपका 5-4 और b के जगह पर x है, कोई दिकत नहीं, अब यहाँ पर 10 inverse 10 cancel होगा, बचेगा कितना 5-4-x, ठीक है, cancel होगा फिर 10x को x लिख देना आपको डारेक्ट, ठीक है, यह y है, अब यहाँ पर differentiate करेंगे, y को differentiate करेंगे, तो dy बार dx, inverse का भी बहुत जल्द आपनोंको लेक्षर आ जाएगा, वहाँ से देख लिजएगा, 5-4 का 0 हो जाएगा, x का differentiation 1, finally हो जाएगा, minus 1, आपको हम यह बता रहे हैं कि तीन फंसन अगर हो, मैं लिए, वो है कॉसेक इन्वर्स, सेक इन्वर्स या कॉट इन्वर्स, ऐसे बदलने का किसी को भी बदल सकते हैं, लेकिन जेनरली, जितना भी trigonometry का formula हम लोग याद किये, वो या तो साइन में था, या तो कॉस में था, या फिर टेन में था, कॉसेक इन्वर्स, A, Y, B करें लिखा हुआ रहेगा, और कॉसेक इन्वर्स को आप चेंज करना चाहते हैं, तो इसको बदल देंगे, साइन इन्वर्स, B, Y, A में, ठीक है, और अगर सेक इन्वर्स लिखा हुआ है, तो इसको बदलना चाहेंगे, कॉसेक इन्वर्स में बदलेंगे तो हो जाएगा B by A बस numerator दिनुमेटर ये दोनों आपस में इंटर्चेंज हो जाएगा और अगर लिखा हुआ है कॉट इन्वर्स तो इसको convert करेंगे 10 इन्वर्स में हो जाएगा B by A और साइन इन्वर्स को भी लिख सकते हैं कोट इन्वर्स और कॉस इन्वर्स को भी लिख सकते हैं सेक इन्वर्स और 10 इन्वर्स को भी लिख सकते हैं कॉट इन्वर्स किधर भी पलट सकते हैं किधर भी चेंज कर सकते हैं लेकिन जेनरली कॉस एक को ही साइन में सेक इन्वर्स को कॉस इन्वर्स में sin 2x जाद किये, तो इसलिए सबसे first फर्मलों को क्या करना है, कौसेक inverse को convert करना है, किस में, sin inverse में, तो sin inverse लिखेंगे, बस ये interchange हो जाएगा, 2xy, इसका हम प्रूब भी बताएंगे, inverse to union of function में, कि convert कैसे करते हैं, यह convert करते हैं, तो यही क्यों आता है, अब यह question, आज बता चुके हैं, शुरू में ही, sin inverse 2x by 1 plus x square, यहां पर कैसे बनाना था, put करेंगे, x equals to 10 theta, और कुछ खुद भी करना चाहिए आपनों को, तो यह अब यहां से same question हो गया, answer तक से ले जाना है, यह question, अगर ऐसा होता, y equals to, suppose, sake inverse 1 by 2x square minus 1, हम बताएं, कि जब sake inverse में रहेगा, तो इसको convert करेंगे किसमें, cos inverse में convert करेंगे, sake inverse को cos inverse में convert करेंगे, हवास है, तो sake inverse को बदलेंगे, cos inverse में तो हो जाएगा 2x square minus 1, ठीक है, अब x के जगा पे क्या put करेंगे, x के जगा पे put करेंगे, cos theta, ऐसा क्यों, ऐसा इसे लिए, चुकि cos 2x का formula होता है, 2 cos square x minus 1, इसका 4 formula है, उसमें से formula यह था, यहनि x के जगा पे, अगर यहां theta लिखेंगे, तो यहां भी theta लिखेंगे, easy होगा थोड़ा, तो 2 cos square theta minus 1 को क्या लिखेंगे, 2 cos square theta minus 1 को लिखेंगे, cos 2 theta, तो 2 cos square theta, देख रहा है, 2 cos square theta, यहनि x के जगा पे cos theta, यहां पे theta निकाल लेंगे, theta हो जाएगा आपका cos inverse x, यह theta इदा निकाल लिखेंगे, यह फिर यहां लिखी दोनों से ही है, तो हो जाएगा y equals to cos inverse 2x square, x square, x कितना है, cos theta है, तो हो जाएगा cos square theta minus 1, y equals to cos inverse 2 cos square theta minus 1, cos 2 theta, y equals to cos inverse cos cancel होगा, 2 theta बचेगा, अब यहां पे लिख लेते हैं इसको, y equals to 2 theta, theta कितना है, cos inverse x, अब यहां पे differentiate करेंगे, तो y का differentiation हो जाएगा, dy by dx, 2, cos inverse का differentiation क्या हो जाएगा, minus 1 by under root 1 minus x square हो जाएगा, minus 2 by under root 1 minus x square,